नमस्ते दोस्तों कैसे हो आप सब आज मैं इस वीडियो में आप सब किशार शेर करूंगी बेंगॉली ट्राइशनल पार्शे मचेत तेल जाल हमने लिया है सेवन पार्शेपीज चार हरी मिक जिसको हमने आधा दकर के कड़ लिया नमाक, सरसो का पेस्ट, हल्दी पाउडर, लाल मिच पाउडर, सरसो का तेल पाज फुरून और शकर पहले हम एक बोल में पार्शे मच लेके उसके आंदर डालेंगे वान थर्ट चामाच हल्दी पाउडर, साथ में एक चाथाई चामाच लाल मिच पाउडर और एक चौथाई नमाक अब मसली के साथ यसारे मसले को अच्छे से कोट करेंगे मसले के साथ मसली को हमने अच्छे से कोट कर लिया अब हम इसको करेंगे फ्राई जिसके लिए कड़े में डालेंगे मस्टर ओयल लाख बख अधा काप अब तेल को अच्छे से गड़म करेंगे तेल गड़म होने के बाद उसमें एक एक करके एप पाशे फीश डालेंगे कड़े में मसली देने के 30 सेकंड बाद ही इसको हमें पलट देना है ने तो फीश बेंट होना स्टार्ट कर देगा तरशे हम फीश के एक साइट को तीन मिनिट के लिए फ्राई करेंगे और दूसरे साइट को भी तीन मिनिट के लिए यानि कि फीश को फ्राई होने के लिए लगबख 6 मिनिट के जरूरत होगा लगबख 6 मिनिट बात अब देख सकते हो मसली दोना साइट से आचे से फ्राई हो गया फ्राईट मसली को हम पैन से उठा के एक प्लेट के उपर या बटन के उपर रख देंगे अब्थेवी के लिए हम बोही टेल इस्तेवाल करेंगे उसके अंदर डालेंगे लगबख आधा जमाच 5 प्लेण फोररं को हम एक मिनिट के लिए करम करेंगे फोरर नचे से फ्राई होने के बात उसमें डालेंगे एक हड़ी मेट एक एक हाडी मीर्च को हमने दो हिस्से में कट लिया था यहाँ पाल लगबग 4-5 हाडी मीर्च है हाडी मीर्च कड़ई में देने के साथ साथी थोड़ा सा दूर से इसको फ्राई करना लगबग 30 सेगिन बाद इसके अंदर हम डालेंगे धाई चमच सरसो का पेज यानि की मस्टर्ट का पेज इसको जल्दी से तलना है इस सेगिन के बाद इसके अंदर डालेंगे लगबग 1-4 हल्दी पाउडर लगबग 2-5 नमक नमक अब को जिदना चाहिए उतना ही डालना इसको थोड़ा सबस तलने के बाद ही हम इसके अंदर पानी रालेंगे पिकोस पेस्ट बहुँ ज़्यादा सूख गया है इसके अंदर लगबग आपको एक प्याला यानि की एक कप पानी के जरूरत है तो इसको हमें फिर से तलना है लगबग 8 मिनिट बाद हम इसके अंदर डालेंगे 1-4 चमच शकर और इसको मीडियम फ्लेम में थोड़ा सबस 30 सेगिन के लिए तलेंगे 30 सेगिन के बाद ही उसके अंदर एक एक कड़के इशारे पार्षे फिश यानि की पार्षे मजली को डालेंगे लगबग 1.5 मिनिट के लिए इसको हमें इसी तरह से कूप करना है लगबग 1.5 मिनिट बाद मजली के दूसरे साइट को हमें पलट देना है तकि दूसरे साइट भी जूस के अंदर अच्छे से पक जाए इस टाइम गैस या ओबिन के फ्लेम को बिल्कुल लो मिडियम कर देना नहीं तो जूस बिल्कुल सुख जाएगा लास्ट में इसके उपर लगबग 2 चमस सर्शो का तेल डालना इससे इसका फ्लेबर बहुत ही लाजबा पाएगा और गैस या ओबिन को आप कर देना तो रेड़ी हो चुकी है बिंगल फेमाश पाष्य माचिर तेल जाल इसको आप हम सब करेंगे गर्म गर्म राइस के साथ इस पाष्य माचिर तेल जाल को जरू ट्राइगारना और मुझे कॉमेंट में बताना आपको ये रेसिपी कैसा लगा स्टे हों, स्टे सिप, स्टे हैपी शुक्रिया